OCD में एक ही तरीके के विचार क्यों आते रहते हैं और उससे रिलेटेड विचार क्यों नहीं रुक पाते? जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि एक ही विचार के साथ उसी तरीके के बहुत सारे विचार क्यों नहीं रुक पाते। हेलो दोस्तों, AB Mind Training Center की तरफ से मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरा नाम Abhay Kumar. OCD में क्या होता है कि एक ही विचार हमें बार-बार आता है और उससे रिलेटेड फिर कई तरीके के विचार हमें बार-बार आने लगते हैं और जो हमारे लिए परेशानी का विषय बन जाते हैं। अब नॉर्मली लोग, बहुत सारे लोग हैं जो OCD सफ़रर है, वो शिकायत भी करते हैं हमसे कि सर आपने बोला था कि इस विचार पे हमें कंट्रोल लग जाएगा, वो हो गया, पर उससे रिलेटेड अलग-अलग तरीके के विचार अभी भी हमें आ रहे हैं, तो उसका क्या करें? तो आज के वीडियो में मैं इसी के ऊपर थोड़ा सा आपको गहराई से बताऊंगा कि इसको किस तरीके से आपने ठीक करना है और इसको समझना है। सबसे पहले समझना ज़रूरी है, फिर आप उसे ठीक करोगे। सबसे पहले क्या बात आती है कि इसको एक सिंपल एग्जांपल के द्वारा मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा जिससे आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा। इसमें क्या होता है कि जैसे मान के चलो हमने यूट्यूब पे या गूगल पे कोई भी तरीके की चीज़ सर्च की, ठीक है, सर्च करने के बाद में क्या होता है, उससे रिलेटेड चीज़ें आने लग जाती है, उसकी लाइन लग जाती है, उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं तो वो उस सर्चिंग लिस्ट में आ जाती है। इसी तरीके से हमारे माइंड का कंप्यूटर है वो काम करता है। उसमें क्या होगा कि एक बार आपने कोई चीज़ डाल दी है, उसमें आपको एक तरीके का विचार आ रहा है, तो उससे रिलेटेड जो सर्चिंग लिस्ट है वो पूरी खुली हुई है आपके माइंड में, और वो searching list time to time काम करती रहती है। ठीक है, इसमें ऑटोमेटिक सिस्टम होता है कि जो अपने आप उसमें आता रहता है। अब हम इस पे बात करेंगे कि ये आता क्यों रहता है। हमने एक विचार था उसको पकड़ के कंट्रोल कर लिया, उसको हमने समझ लिया, उसको विचार की मौत कर ली, सब कुछ कर लिया, अब उससे रिलेटेड विचार क्यों आते हैं? उससे रिलेटेड विचार आएंगे क्योंकि हमारा सिस्टम इसी तरीके का बना हुआ है कि जब एक विचार आता है तो हम उसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में भी बात की थी कि किस तरीके से इसका अपने ऊपर इसका असर रहता है और हम भी इसके प्रति किस तरीके का व्यवहार करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। अब हम इसमें बात करेंगे कि ये ऐसा हो क्यों रहा है, क्या ये रुक सकता है? जी हाँ, बिल्कुल रुक सकता है। इसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे कि ये किस तरीके से रुक सकता है। आज हम इसे थोड़ा समझेंगे कि ये हो क्यों रहा है। ये इसलिए हो रहा है कि हमने एक तरीके का विचार बहुत टाइम से एक तरीके का विचार हमें चल रहा है और उसको हमने पूरी तरह से मान रखा है, उसके प्रति हम व्यवहार कर रहे हैं, तो उसने अपनी जगह इतनी पावरफुल बना रखी है अपने माइंड के अंदर कि हम उसके प्रति किसी तरीके का अगर कोई भी व्यवहार हो तो हमारे पांचों जो ज्ञानेंद्रियां हैं वो उसके प्रति काम करना शुरू कर देती है, क्योंकि उनको तो हमने मैसेज इसी तरीके का डाल रखा है। नॉर्मली अपने क्या होता है कि अपने को सिखाया जाता है कोई बड़ा एंटर करे तो हमें खड़ा होना पड़ता है, सिखाया जाता है, तो वो हमारे इमोशन में इसी तरीके से हमने फिट कर लिया है कि बड़ा आया तो हम खड़े होंगे। उसी तरीके से उस विचार के प्रति हमारा पांचों ज्ञानेंद्रियां काम कर रही है कि वो जब भी विचार हमें आया हम उसके प्रति कंपल्शन करेंगे।
अब वो कंपल्शन कर रहे हैं तो हमारा बिलीफ सिस्टम पूरी तरह से ये मान चुका है कि ये आए तो इसके प्रति आप ये करो, ठीक है। अब उस विचार को हमने ख़त्म कर लिया, अब उससे रिलेटेड दूसरे विचार आ रहे हैं तो फिर वो भी हमारे ऊपर हावी हो रहे हैं। तो इन विचारों को रोकने के लिए हमने जो टेक्निक आपको बता रखी है, शून्य थॉट बता रखी है, डीप ब्रीथिंग बता रखी है, मेडिटेशन बता रखा है, उनसे आप इनका समाधान कर सकते हो। तो आपको भी OCD में या OCD से रिलेटेड इस तरीके के बहुत सारे विचार आते हैं ओवर थिंकिंग में या नेगेटिव थिंकिंग में, तो आप भी हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। 8295586186 पर आप कॉल कर सकते हो। प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।